हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश और Fraction की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Fraction की Hindi में मतलब है अंश, भिन्न, अपूर्णांक, भाग। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, I am sure prices were a fraction of today. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है मुझे यकीन है कि कीमतें आज का एक अंश थी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The thirty four extant are but a small fraction. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है सैंतीस विद्यमान है लेकिन एक छोटा अंश है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। They say another fraction of an inch और अनदर फाइव मिनट्स। इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है वो कहते हैं कि एक इंच का एक और अंश या एक और पाँच मिनट। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। It may differ even by a considerable fraction of a second. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है यह एक सेकेंड की काफी अंश से भी भिन्न हो सकता है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Fraction की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।